Hello everyone, welcome to study IQ. Friends, आज हम बात करेंगे द नार्कोस ऑफ Afghanistan. दोस्तों, नार्कोस शब्द जब हम सुनते हैं तो दिमाग में सबसे पहले क्या आता है? कुछ लोगों के दिमाग में नेटफ्लिक्स का जो टीवी सीरीज़ है नार्कोस, वो आता होगा। नार्कोस में जो फेमस कोकेन स्मगलर था पाब्लो एस्कोबार कोलंबिया का, उसकी कहानी है। पूरा नाम Pablo Emilio Escobar Gaviria. Colombia का वो ड्रग लॉर्ड जो मेडेलिन ड्रग कार्टेल चलाकर दुनिया का सबसे अमीर क्रिमिनल बना। उसके अपने पीक पर जो एसेट्स थे वो चौंसठ अरब डॉलर यानी कि लगभग चार लाख करोड़ रुपए थे। खैर, पाब्लो एस्कोबार तो मारा गया और उसका दबदबा खत्म हुआ, लेकिन ड्रग का व्यापार खत्म नहीं हुआ। ड्रग ट्रेड में पाब्लो एस्कोबार का नाम भले ही दुनिया भर में फेमस हो, लेकिन ड्रग प्रोडक्शन में हमेशा से एशिया के दो रीजन्स आगे रहे। ये दो रीजन साउथ अमेरिका से बहुत दूर, हजारों किलोमीटर दूर हैं। सबसे पहला जिसे हम बोलते हैं golden triangle, South East Asia में म्यांमार, लाओस और थाईलैंड का जिसमें कुछ हिस्सा आता है। और दूसरा है गोल्डन क्रेसेंट, जिसमें Afghanistan, पाकिस्तान और ईरान का कुछ हिस्सा आता है। United Nations Office on Drugs and Crime के हिसाब से Afghanistan का ग्लोबल ड्रग सप्लाई में जो हिस्सा है वो 87% है। और 2017 तक Afghan ओपियम इंडस्ट्री की जो वैल्यू थी वो Afghanistan की जीडीपी की 7% थी। जब से Taliban अब Afghanistan में पावर में आ गया है, तब से ये चिंता बढ़ गई है कि कहीं Afghanistan एक नार्को स्टेट ना बन जाए। लेकिन Afghanistan दुनिया की ड्रग कैपिटल आखिर कब और कैसे बनी? आज के वीडियो में हम इसी सवाल का जवाब ढूंढेंगे और देखेंगे कि कैसे कोल्ड वॉर से लेकर आज तक की जियोपॉलिटिकल कॉम्प्लेक्सिटीज ने ही Afghanistan ड्रग कार्टेल्स को जन्म दिया और फिर उन्हें सस्टेन भी किया। आज के वीडियो में हम Afghanistan के नार्को नेटवर्क को एक्सपोज करते हुए यह भी देखेंगे कि कैसे Afghanistan मुजाहिदीन से लेकर आज के Taliban सभी ने Afghanistan के ड्रग कार्टेल को सपोर्ट किया और वो उसका अटूट हिस्सा भी बने। इसके अलावा हम Afghan ड्रग कार्टेल के ड्रग लॉर्ड्स, उनके इंटरनेशनल नेटवर्क्स और ट्रेड रूट्स की चर्चा भी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं Afghan नार्कोस के इतिहास और उसके जियोपॉलिटिकल कनेक्शन से। Afghan narcos history and geopolitics. Friends, वैसे तो ओपियम सदियों से रीजनल economy में इंपॉर्टेंट रहा है, यहां तक कि अंग्रेजों ने भी इसे एक इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ रेवेन्यू बनाया। आपने ओपियम वॉर भी सुने होंगे। लेकिन Afghanistan में ओपियम की करंट सिचुएशन का असल इतिहास 1979 से स्टार्ट होता है, जब कोल्ड वॉर चल रहा था और Afghanistan ना चाहते हुए भी कोल्ड वॉर पॉलिटिक्स में फंस गया।
1979 में जब सोवियत ने Afghanistan को इन्वेड किया, तब अमेरिका ने afghan मुजाहिदीन को सपोर्ट करना स्टार्ट किया, क्योंकि मुजाहिदीन जो थे वो रशियन इन्वेजन के खिलाफ लड़ रहे थे। अमेरिका के इस सपोर्ट से मुजाहिदीन लीडर नार्कोस को प्रमोट करने लगे। सोवियत इन्वेजन ने Afghanistan की जो rural economy है उसको तोड़ दिया, उसको डिस्ट्रॉय कर दिया। इसीलिए वहां के जो किसान हैं वो ओपियम प्रोडक्शन में शिफ्ट हुए, क्योंकि ओपियम एडवर्स कंडीशंस में भी उग सकता है। सोवियत के खिलाफ जो मुजाहिदीन लड़ रहे थे उनके लिए एक बड़ी अपॉर्चुनिटी थी ये, जिसका इस्तेमाल उन्होंने अपने वॉर को सस्टेन करने के लिए किया और ओपियम फार्मिंग को प्रमोट किया। ओपियम फार्मिंग और ट्रेड में मुजाहिदीन इन्वॉल्वमेंट से ही Afghanistan बहुत जल्दी एक ओपियम हॉटस्पॉट बन गया। खैर, अमेरिका के लिए एक ये बहुत बड़ी डिलेमा थी। एक तरफ तो अमेरिका साउथ अमेरिका में जो revolutionary armed forces of Colombia, यानी जिन्हें हम फार्क गुरिल्लाज बोलते हैं, उनके खिलाफ ड्रग वॉर कर रहा था, क्योंकि फार्क गुरिल्लाज को ड्रग कार्टेल फाइनेंस करते थे। लेकिन दूसरी तरफ Afghanistan में ड्रग कार्टेल्स के खिलाफ अमेरिका ने मुजाहिदीन के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया, क्योंकि मुजाहिदीन रशिया से लड़ रहे थे और अमेरिका की एक तरह से हेल्प कर रहे थे। पाकिस्तान भी इस दौड़ में अमेरिका का साथी बन गया और उसने बढ़ चढ़कर मुजाहिदीन को सपोर्ट किया। आईएसआई ने अमेरिका और सऊदी फाइनेंशियल सपोर्ट से ड्रग ट्रेड को फैसिलिटेट किया और जो smuggling रूट वेपन्स और मेडिसिन में यूज होते थे उनको धीरे धीरे ड्रग रूट्स बना दिया। कराची के जो क्रिमिनल कार्टेल्स थे ओपियम ड्रग्स को यूएसए और यूरोप भेजते और वहां से मिले पैसे से मुजाहिदीन को फंड करते। तो इस तरह से अमेरिका और पाकिस्तान के जो लिंक्स थे उन्होंने Afghanistan ड्रग कार्टेल्स को एक तरह से ग्लोबलाइज किया। अमेरिकन और Pakistani links afghan drug cartel से जुड़े और 1990 तक afghan ओपियम प्रोडक्शन चरम सीमा पर पहुंच गया। खैर, 1989 के आसपास थोड़ी सी ग्लोबल पॉलिटिक्स बदलने लगी, क्योंकि सोवियत जो है उसने Afghanistan को छोड़ दिया। तो जैसे ही सोवियत ने वहां से विड्रॉ किया, Afghanistan में एक पॉलिटिकल वैक्यूम पैदा हुआ और वहां पर सिविल वॉर छिड़ गया। फ्रेगमेंटेड पॉलिटिकल सिचुएशन में मुजाहिदीन के अंदर भी कई पावर सेंटर इमर्ज हुए जो खुद को असर्ट करने लगे। सभी लोग Afghanistan की पॉलिटिक्स में अपना अपना हिस्सा चाहते थे। ऐसे में सभी छोटे छोटे जो दल हैं ड्रग ट्रेड का इस्तेमाल करके अपनी पावर बढ़ाने लगे और इस दौर में जो ड्रग ट्रैफिकिंग है वो बहुत तेजी से बढ़ने लगी। अब हम देखते हैं Taliban और नार्कोस के कनेक्शन को। Rise of Taliban and the narco state. Friends, Afghan civil war जब 1996 में खत्म हुआ तो मुजाहिदीन का सबसे पावरफुल फैक्शन Taliban पावर में आया।
उसे पाकिस्तान और आईएसआई ने भी सपोर्ट दिया। Taliban ने सिविल वॉर के वक्त से ही अपनी पावर इंक्रीज करने के लिए ड्रग्स का इस्तेमाल किया। उसके पावर में आने के बाद 1996 में जो ओपियम 2250 मैट्रिक टन प्रोड्यूस होता था, वो 1999 तक यानी तीन साल में ही डबल हो गया। Taliban एक तरह का नार्को स्टेट बन के उभरा, जिसके इस्लामिक एमिरेट की देखरेख में 97 परसेंट एरिया Afghanistan का वो ओपियम ग्रो करने लगा। लोकल कमांडर्स को ड्यूटी दी गई थी कि वो ड्रग ट्रेड से आने वाले रेवेन्यूज पर 10 परसेंट टैक्स लगाएं। Afghan नार्कोस में एक्सपर्ट ग्रेचन पीटर्स बताते हैं कि तालिबानी कमांडर मुल्ला मोहम्मद ने खुद ओपियम फार्मर्स के लिए प्रोडक्शन टारगेट सेट किए थे और फार्मर्स को टारगेट्स अचीव ना करने पर डेथ पेनल्टी तक दी जाती थी। खैर, Taliban एक फंडामेंटलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है और इसीलिए ईयर 2000 में उसने ड्रग ट्रेड को अन इस्लामिक बताकर बैन कर दिया। यह बैन क्यों लगा, इस पे स्कॉलर्स डिवाइडेड हैं। कुछ ये कहते हैं कि 90 परसेंट ओपियम क्रॉप्स को Taliban ने डिस्ट्रॉय कर ग्लोबल सप्लाई चेन टू थर्ड तक कम कर दी, जो कि Taliban की एक मिस्टेक थी, क्योंकि बैन ने Afghanistan economy और ओपियम फार्मर्स को नेगेटिवली हैम्पर किया और इसलिए Taliban का पॉलिटिकल सपोर्ट कम हो गया। लेकिन कुछ एक्सपर्ट्स ये भी मानते हैं कि Taliban का ये जो मूव था ये एक उनका रणनीतिक डिसीजन था, टैक्टिकल डिसीजन था। वो बैन से सप्लाई कंट्रोल करना चाहता था ताकि ओपियम के दाम बाजार में बढ़ जाएं ओपियम की कमी के कारण और कम मेहनत में ज्यादा पैसे कमाए जा सकें। ग्रेचन पीटर्स बताते हैं कि Taliban ने बैन के बाद ओपियम के स्टॉक्स जमा कर लिए और सात गुना प्राइस तक में उसे ग्लोबल बाजारों में बेचा और खूब पैसा कमाया। अब हम देखेंगे the war on terror and American follies, यानी अमेरिका की गलतियां। दोस्तों, सिचुएशन फिर बदली जब Taliban बैक्ड अल कायदा ने अमेरिका के ट्विन टावर्स पर अटैक किया। 9/11 ने ग्लोबल पॉलिटिक्स को बदल कर रख दिया, जिसका इंपैक्ट Afghanistan पर सबसे ज्यादा हुआ। अमेरिका ने 2001 के अंत में वॉर ऑन टेरर के तहत Afghanistan को इन्वेड किया और ओपियम फार्म्स को डिस्ट्रॉय करना शुरू किया, जिससे ड्रग ट्रैफिकिंग पर डिपेंडेंट जो टेरर ग्रुप्स हैं वो कमजोर हो जाएं। लेकिन अमेरिका के जो ये एफर्ट्स थे ये हाफ हार्टेड थे। जनरल टॉमी फ्रैंक्स ने 2002 में डिक्लेयर किया कि अमेरिका का मेन मिशन ड्रग कंट्रोल है ही नहीं। अमेरिका का ये जो हाफ हार्टेड अप्रोच था ये फिर से स्ट्रेटेजिक नेसेसिटी के चलते था, क्योंकि वो Taliban के खिलाफ Afghanistan के जो वॉर लॉर्ड्स थे उनको यूज करना चाहता था। लेकिन ये वॉर लॉर्ड्स खुद ड्रग ट्रैफिकिंग में इन्वॉल्व थे। अमेरिका ने दिखावे के लिए कई काउंटर नारकोटिक्स एफर्ट किए और लगभग अस्सी हजार करोड़ रुपए झोंके, लेकिन इससे कुछ भी खास फर्क नहीं हुआ। अमेरिका बैक्ड Afghan गवर्नमेंट में करप्शन बहुत ज्यादा थी और फार्मर्स के पास ओपियम के अलावा कोई भी तरीका नहीं था जिससे वो पैसा कमा सकें, और इसीलिए भी ओपियम ट्रेड फ्लरिश होता रहा।
इसीलिए US special inspector general for Afghanistan reconstruction यानी सिगार ने कहा कि काउंटर नारकोटिक्स प्रोग्राम Afghanistan की ओपियम इंडस्ट्री को डिस्ट्रॉय नहीं कर सकता। खैर 2006 में पाकिस्तान में छुपे Taliban जो इंसर्जेंट्स थे वो फिर से पावरफुल हुए और उन्होंने अपनी एंटी ड्रग पॉलिसी को ओवरटर्न कर खुद को फिर से नारकोटिक्स ट्रेड में इन्वॉल्व कर दिया। इसलिए अपनी किताब सीड्स ऑफ टेरर में ग्रेचन पीटर्स ये कहती हैं कि Taliban ओपियम के बिना सर्वाइव ही नहीं कर सकता। 2007 में तालिबानियों ने जब मूसा कला को कंट्रोल किया तो ओपियम ग्रोइंग फैमिलीज पर आठ डॉलर मंथली टैक्स लगा दिया। इतना ही नहीं, उन्होंने ओपियम ट्रक्स, लैब्स और कार्टल्स पर भी टैक्स लगाए। यूएन एस्टिमेट कहते हैं कि यूएस ऑक्यूपेशन के दौरान उसके 60% रेवेन्यूज ड्रग से ही आते थे। अब हम देखते हैं कि यूएस विड्रॉल और न्यू नार्को स्टेट। फ्रेंड्स, हम जानते हैं अमेरिका ने अब Afghanistan को छोड़ दिया है। यूएस के स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट के चलते उसकी कॉम्प्लिसिटी हो या फिर पाकिस्तान का afghan ड्रग कार्टेल को सपोर्ट, बिना किसी स्टेट सपोर्ट के ड्रग ट्रैफिकिंग इतनी ज्यादा फ्लरिश नहीं कर सकती, ये हम सब मानते हैं। कोलंबिया के एग्जाम्पल से भी ये क्लियर हो जाता है कि अगर यूएस चाहता तो वो ड्रग ट्रेड को वहां पर कंट्रोल कर सकता था, जैसे उसने कोलंबिया में किया। ऐसे में जब से Taliban फिर से पावर में आया है तब से ड्रग ट्रैफिकिंग को लेकर कंसर्न्स अब बढ़ने लगे हैं, क्योंकि Taliban खुद अब एक स्टेट है जिसके खिलाफ एक्शन लेना यूएस के लिए भी कठिन हो जाएगा। वैसे तो Taliban इंटरनेशनल रिकॉग्निशन के लिए ड्रग ट्रैफिकिंग के खिलाफ एक्शंस लेने की बात करता है, उसको अन इस्लामिक भी कई बार बताता है, लेकिन यह सिर्फ एक लिप सर्विस है। यही वजह है कि 2020 में ओपियम कल्टीवेशन का जो एरिया है वो 1.63 लाख हेक्टेयर से बढ़कर 2,24,000 हेक्टेयर हो चुका है। यूएस ने अपने बैंक्स में जमा फॉर्मर afghan गवर्नमेंट के एसेट्स पर भी Taliban एक्सेस को ब्लॉक कर दिया है। वर्ल्ड बैंक ने भी 600 मिलियन डॉलर्स का जो हेल्थ केयर फंड है Afghanistan में वो ब्लॉक कर दिया है। जब ऐसे economic सैंक्शंस और फॉरेन एड में कट्स लगेंगे तो जो Afghanistan झेलेगा वहां पर economic क्राइसिस आएगा, तो फिर से Taliban ड्रग्स की तरफ जाने के लिए मजबूर हो जाएगा। तो ऐसे में Taliban के लिए क्या रास्ता बचता है? सिर्फ ड्रग ट्रेड। पॉलिटिकल रीजंस के चलते भी Taliban एक नार्को स्टेट की तरफ बढ़ रहा है। आज की Taliban की जो सरकार है उसके कई नेता खुद एक्टिवली नार्कोस से कनेक्टेड थे। 2012 का एक ऑपरेशन था, ऑपरेशन रेसिप्रोसिटी, जिसके तहत जिन Taliban नेताओं का नाम ड्रग लॉर्ड्स की लिस्ट में था उनमें मुल्ला अब्दुल घानी बरादर और मुल्ला खैरुल्ला खैरखवा भी शामिल थे, जो आज Taliban कैबिनेट में हैं। डीईए के एविडेंस बताते हैं कि मुल्ला बरादर ने 1990 से Taliban और रीजनल ड्रग लॉर्ड्स के रिलेशनशिप को मैनेज किया। उसने हमीद करजाई की गवर्नमेंट के कई करप्ट ऑफिसर के साथ भी प्रॉफिट शेयरिंग डील्स की। दोहा पीस प्रोसेस के दौरान बरादर ने सक्सेसफुली हाजी जुमा खान को रिलीज करवाया, जिसे Afghanistan के सबसे खतरनाक ड्रग लॉर्ड माना जाता था।
जून 2020 में मुल्ला बरादर ने ड्रग लॉर्ड हाजी बशर नूरजाई के रिलीज के लिए भी पुश किया था। Taliban के नारकोटिक्स पर डिपेंडेंस के चलते उसके नेता आज भी ड्रग में शेयर को लेकर लड़ते रहते हैं। जब 2000s में ड्रग बैन हुआ था तो उसके बाद Taliban की शक्ति में थोड़ी कमी आई थी, उसके पॉलिटिकल कनेक्शंस भी कम हुए थे। तो Taliban ड्रग बैन करने की कोशिश नहीं करेगा, बल्कि चांसेस ये हैं कि दुनिया भर के जो एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हैं जैसे आईसिस, हजबोला वगैरह, उनके ही स्ट्रेटेजीज Taliban अडॉप्ट करेगा और ड्रग फाइनेंसिंग जो है उसको अपना पावर सोर्स बनाएगा। सालों के पॉलिटिकल केओस और economic डिस्ट्रक्शन के बाद ओपियम ही Taliban का आधार है। इसीलिए जब से Taliban सत्ता में आया है, Afghanistan में ओपियम का रेट तीन गुना बढ़ चुका है और इंडिया में भी पिछले कुछ महीनों में afghan ओरिजिन के हेरोइन और बाकी ड्रग्स के सीजर बढ़े हैं। हेरोइन और ओपियम के बियॉन्ड भी कंसर्न्स बढ़ रहे हैं। Afghanistan के जो ड्रग कार्टेल्स हैं अब मिथेमफेटामिन या फिर मैथ नाम के सिंथेटिक ड्रग्स को भी डील करने लगा है। यूएनओडीसी की माने तो मैथ इन कार्टेल्स को ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन देता है कंपेयर टू ओपियम, क्योंकि मैथ प्रोडक्शन में एक्सपेंडिचर ओपियम से काफ़ी कम है। पिछले साल European Monitor Centre for Drugs and Drug Addiction ने वार्न किया कि Afghanistan की जो मैथ इंडस्ट्री है जल्दी ही ओपियम इंडस्ट्री जितनी ही बड़ी हो जाएगी। Taliban खुद Afghanistan के जो छोटे छोटे मैथ प्रोड्यूसिंग लैब हैं उनको कंट्रोल करता जा रहा है। चलिए अब नजर डालते हैं Taliban के ड्रग नेटवर्क्स और ड्रग रूट्स पर। Drug network and smuggling routes. Friends, ऐसा नहीं है कि Taliban के बड़े नेता जैसे Mullah Baradar directly drug trade में इन्वॉल्व रहते हैं, बल्कि वो ये सब अपने लोकल कमांडर्स के थ्रू करते हैं और पैसा कमाते हैं। इसके अलावा Taliban का नेटवर्क और स्ट्रेटेजी कोलंबिया के फार्क गुरिल्लास जैसी है। Taliban ने ओवर द टाइम खुद को एक ऐसे मल्टीनेशनल कार्टेल की तरह डेवलप किया है जो रीजनल ड्रग लॉर्ड्स के रेवेन्यूज को टैक्स करके पैसा कमाता है, यानी प्रोटेक्शन मनी की तरह। साथ में वो खुद के भी लैब्स ऑपरेट करता है जो ओपियम से हेरोइन बनाते हैं और उनका लार्ज स्केल एक्सपोर्ट भी करते हैं। कई Taliban कमांडर्स इसी तरीके से काफी अमीर भी हुए हैं, जैसे कि मुल्ला अख्तर मंसूर, जिन्होंने लग्जरी कार्स और मेंशंस पाकिस्तान और यूएई में खरीद रखे हैं। कई रीजनल ड्रग लॉर्ड्स Taliban को डोनेशन भी देते हैं ताकि उनका बिजनेस चलता रहे। afghan नार्कोस के इलीगल ड्रग ट्रैफिकिंग के रूट की बात करें तो वो कई तरीके से हैं। Taliban ओपियम और बाकी ड्रग्स को वेस्टर्न यूरोप तक कॉकेसस और बाल्कन्स के रास्ते स्मगल करता है और फिर उन्हें यूरोपियन कार्टेल जैसे इटली के कोसा नोस्त्रा की मदद से नॉर्थ अमेरिका तक पहुंचाता है। यानी वो ड्रग जो Afghanistan में प्रोड्यूस होती है वो मियामी और फ्लोरिडा जैसे शहरों में बिकती है। इसके अलावा नॉर्थ में वो Tajikistan based terrorist group Jamaat Ansarullah की मदद से रशिया तक ड्रग सप्लाई करता है। साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया में यह काम पाकिस्तान के सिक्योरिटी ऑफिशियल्स और आईएसआई की मदद से होता है, जो खुद एक लोकल smuggling सिंडिकेट या तंजीम की मदद लेते हैं।
कुछ रिपोर्ट्स ये भी दावा करती हैं कि afghan ओपियम का हेरोइन में कन्वर्जन पाकिस्तान बेस्ड लैब्स में ही होता है और फिर वो यूरोप और अमेरिका में जाते हैं। द वॉशिंगटन पोस्ट में हमीर मीर लिखते हैं कि afghan ड्रग्स का 40% ट्रेड आज पाकिस्तान से होता है। यूएनओडीसी की एक रिपोर्ट है voices of the cook Akbar, वो ये कहती है कि Taliban औरतों को भी ड्रग ट्रैफिकिंग में कोरियर की तरह इस्तेमाल करता है। Reasons for strengthening of Afghan narcos. Friends, अब हम देखते हैं कि afghan नार्कोस जो है वो इतना स्ट्रेंथन कैसे हो गया। प्रोफेसर ब्रह्मा चेलानी कहते हैं कि Afghanistan में बढ़ते नार्को टेररिज्म के लिए सबसे ज्यादा रिस्पॉन्सिबल अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी है, जिसने आज तक एक्सट्रीमिज्म और ड्रग्स के लिंक्स को सीरियसली नहीं लिया। वो कहते हैं कि अगर 2001 के afghan इन्वेजन के बाद अमेरिका सिर्फ टेरर ग्रुप्स पर अटैक की बजाय ओपियम ट्रेड पर ध्यान देता तो शायद afghan नार्कोस उतने पावरफुल नहीं होते और शायद टेररिज्म को भी बेटर मैनेज किया जा सकता था। वो मानते हैं कि ड्रग ट्रैफिकिंग हमेशा से ही यहां पर टेररिज्म की रीढ़ की हड्डी रहा है और ऐसे में अमेरिका को इस बैकबोन पर अटैक करना चाहिए था। अमेरिका ने कोलंबिया में, साउथ अमेरिका में जो ड्रग वॉर है उसको बहुत सीरियसली लिया था और वहां पर काफी ड्रग्स कम हो गए थे। अमेरिका का जो ड्रग वॉर है वो एक तरीके से ये था कि उसने कोलंबियन ड्रग लॉर्ड्स को अरेस्ट किया, फिर अमेरिका के कोर्ट्स में उन्हें प्रोसिक्यूट किया और उनके खिलाफ इंटरनेशनल प्रेशर भी बनाया। ऐसा ही एक प्लान 2012 में बना था जिसे ऑपरेशन रेसिप्रोसिटी कहते हैं। लेकिन ये प्लान लॉन्च हुआ लेकिन फिर बैक बर्नर पर रख दिया गया, ठंडे बस्ते में चला गया, क्योंकि अमेरिका को डर था कि Taliban के साथ पीस नेगोशिएशन इससे हैम्पर हो जाएंगे। इस ऑपरेशन के तहत अमेरिका का जो ड्रग एनफोर्समेंट एडमिनिस्ट्रेशन है और कई जस्टिस डिपार्टमेंट ऑफिशियल्स, उन्होंने 26 तालिबानी ड्रग लॉर्ड्स के नाम प्रोसिक्यूशन के लिए सजेस्ट किए थे, लेकिन अमेरिका ने इनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया क्योंकि उसे डर था कि Afghanistan से जो नेगोशिएशंस हैं वो फेल हो जाएंगे। ब्रह्मा चेलानी तो ये भी कहते हैं कि अमेरिका की इस फ्लॉड पॉलिसी के चलते ही 2020 में Afghanistan छोड़ने पे अमेरिका मजबूत हो गया, क्योंकि Taliban शक्तिशाली होता गया और Taliban इसी वजह से Afghanistan में पावर में आया। तो फ्रेंड्स, ये था afghan नार्कोस का पूरा इतिहास, उसके नेटवर्क्स और उसके जियोपॉलिटिक्स की पूरे संबंधों की दास्तान। ये वीडियो आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट्स में लिख के जरूर बताइए। आप फ्यूचर में एक नार्को स्टेट Afghanistan को देखते हैं या नहीं, ये भी मैं जानना चाहूंगा। आपके इस पे क्या विचार हैं। हम लंबे कमेंट्स प्रेफर करते हैं studyiq पे, तो कोशिश करिए कि 3 से 4 लाइनों में आप लिखें जो भी आपका इस पर कहना है। Thank you for watching study IQ.